मित्रों नमस्ते, आईए हमबल राम चोर सेरलोजी, बी एल नॉलेज पॉइंट में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं तो आज की वीडियो में हम लोग ले क्या है, जेंडर के सेकंड पार्ट को अर्थात मस्कुलिन से फेमिनीन बनाने के क्या रूल होते हैं इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग पढ़े हैं, जेंडर के बारे में जेंडर को चार्ट पार्ट किये थे, मस्कुलिन जेंडर, फेमिनीन जेंडर, कमन जेंडर और नूटर जेंडर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने मित्रों में शेर करिए अधिक से अधिक लोग लभानवित होईए यही हमारा कामना और यही हमारी कार्ज करने का उदेश से है आएए शुरू करते हैं मस्कुलीन अर्थात पुलिंग से फेमिनीन अर्थात एस्तिरलिंग बनाने के क्या रूल होते हैं तो इसमें इस वीडियो ममलोग तीन तरह के रूल इसका पढ़ेंगे पहला रूल है by a different word मस्कुलीन के एक word के लिए different word मतलब फेमिनीन के अलग word होते हैं जैसे देखिए बैचलर यह मस्कूलीन है इसका फैमिनीन मेड होगा देखिए अलग-अलग बर्ड है तो उसी तरफ ब्राइड गुरूम दूलहा हो गया ब्राइड मतलब दूलहन हो गई यह देखिए बुलॉक बैल और हाइफ़र हो गया मतलब बैल का इस्तिरलिंग आता है गाय टाइप का समझे यह देखिए ब्यूक हो गया नर खरगोस और डूए हो गया मादा खरगोस देखिए कोल्ट मने बच्छेडा घोडे का बच्छेडा जो हता है उसको फिली कहता है उसके जो घोडे का बच्छेडी जो हती है उसका फैमिनीन ह होता है देखिए ड्रेक ड्यूक होता है इसका ड्रॉन देखिए भिन भिनाहट या बी इसका इस्तिरलिंग होता है देखिए अर्ल ब्रिटिस पूरुस होता है इसका इस्तिरलिंग है कॉंटेस फ्रायर देखिए डॉग फॉक्स जिसको कहते हैं इसका भीक्षन होता है अर्थ सथ कि बीच फोक्स ने ग्रेंडर इसका घुज हॉर्स का देखे मेर मतलब गोडा का घोडी यह के हार्ट रोय और लैड मने युवदी यह के लौर्ड इसका स्टिलिंग मतलब फेमीनिल लैडी मॉंक संथी नून मने मादा संथी जाय स्थीरी संथी देखे राम मने भीड और यह मने मादा भेड़ी हो गया, इसे सीरे का डैम हो गया, उसी तर देखे, एस्ट्रेग का जो नर हीरण होता है, उसका हिंद, मतलब मादा हीरण, टेलर देखे, पूरुस टेलर जो सिलाई करते हैं, उसका सिम, सिम एस्ट्रेस, यह देखे, विजार्ड, मतलब ओजहा या गु अर्थात वर्ड के लास्ट में इस जोड़कर देखिए जिसे मस्कुलीन और यह फेमिनीन हुआ तो मस्कुलीन में ओथर हुआ मतलब लेखक और ओथर ओथरेस मतलब लेखी का यह देखिए बैरन हो गया सामंत मतलब बैरोनेस यह देखिए जाइंट और जाइंटिस यह देखिए हाइयर मतलब हाइयरेस यह देखिए होस्ट मतलब सेवक सतकार करने वाला और होस्टिस मतलब सेव सतकार करने वाली यह देखिए जीव मतलब यहूदी जीवेस यह देखिए मैनेजर इस की इसका होता है già ए मैंगे टो देखें लाईन-लेनमस उसी तरह देखें पेट्रन का होता ह्ता है पेट रोन इस मतलब अशरेदाथा यहान अशरेदात्री तीर कर इसका पियर स्सक्राइण का प्रिंच प्रॉफ का परौिफेट इस से फर्ड का जो गडरिया होता है यह सेफ़र्डेस यह देखिए जो सब्सक्राइब कराने के लिए चुनाव में जीतते हैं उनको मेर का जाता है जीत है और देखिए इस तरह कुछ शब्दों में इस जुड़ते समय उस शब्द के अंतिम भौयल लोप हो जाते हैं जीसे तो यह एक्टर है इसके औह्तिम भौयल वो है इसका लोप हो जाएगा एक्टरेस देखिए वो हट गया बैनेफेक्टर इसमें ओक खतम हो जागा बैनेफेक्टर यह देखे प्रोप्री एक टर ऑप्राइटर देखे प्रोप्राइटर एस यह देखे सिमेस्टर सिमेस्ट्रेस टाइगर यही लूप हो जाता देखिए यहां पर देखिए ओर लूप हो जाता है डाइरेक्टर डाइरेक्टरेस ओर लूप हो गया है से विक्टर ओर लूप हो गया है विक्टरेस इन्हेरिटर देखिए ओर लोप हो गया हाँ पर और तीसरा इसका रूल होता है by prefixing और suffixing a word मतलब जो masculine के word है उसके पहले या बाद में उपसर गया परते आए जोड़कर भी masculine से feminine अर्थक पुरुष से sterling pulling से sterling बनाया जाता जैसे दखिए cock aspero तो यहां पे cock के बदला hen हो गया aspero का aspero हो गया देखिए बोर पीग तो बोर के जगा पर यहां पर so pig हो गया book rabbit यह डो रैबिट हो गया he wolf यहां पर c हो गया jack ass यहां पर jenny हो गया jack का बदला यह देखिए billy यहां पर nanny हो गया गोट का गोट है dog fox beach fox यहां पर बदल गया word juda यह देखिए man servant made servant यहां beggar man beggar woman देखिए लाश्ट में यहां पर जोड़ा चेंज़वा वर्ड गॉर्ड फादर गॉर्ड मदर हो गया landlord land lady हो गया milkman milkman हो गया पी कॉक हो गया पी हैं हो गया school master school mistress waserman waserman हो गया इसके बाद से देखिए कुछ ऐसे masculine है जिनके feminine नहीं होते हैं कुछ ऐसे pulling है जिसके sterling नहीं होता है जैसे देखिए clown clown मने जोकर यह pulling ही होता है यह देखिए captain यह pulling होता है judge देखिए pulling ही होता है person pulling ही होता है और यह knight मतलब उपाधी यह भी pulling होता है देखिए कुछ feminine जिनके masculine नहीं होता है sterling रूपे ही पाया जाता है इसका pulling नहीं होता है जैसे देखिए amazon हो गया brunet हो गया nurse हो गया prude हो गया syrian हो गया श्री हो गया वीरेगो हो गया वीरगिन हो गया अब देखिए कुछ feminine जो दोनों रूपे में होते हैं अर्थात masculine और feminine दोनों रूपे में होता है जैसे देखिए b यह masculine और feminine दोनों है du को देखिए यह दोनों है masculine feminine दोनों गुज देखिए यह masculine feminine दोनों है तो आज की वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में फिर मिलते हैं तब तक के लिए जैहन जै भारत have a nice day